हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आप लोगों की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसके एंड में आई थिंक आप लोग एंड तक पहुंच गए हो। 42 में से 39 number test, second last test है आपका मैथ्स का, तो उसका सॉल्यूशन देखते हैं आज हम लोग, ठीक है। इसके अंदर आपका एरिया और differential EQUATION का जो पार्ट है हम लोगों ने उसको कवर करने की कोशिश की है। आप लोगों का पेपर अच्छा हुआ होगा। सो चलिए देखते हैं सॉल्यूशन। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है देखिए, right circular cone with radius r and height h contain a liquid which evaporated at the rate proportional to its surface area in contact with air. और आपका जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है वो दे रखा है बच्चों यहाँ पर k, ठीक है। और उसके थ्रू हमें क्या करना है, इसको देखना है कि कौन सा ऑप्शन इसके अंदर यहाँ पर क्या कर रहा है, आपका सेटिस्फाई कर रहा है। सो चलिए करते हैं बात। सो एक सेकंड, क्वेश्चन निकाल लेते हैं वापस। यहाँ पर देखिए क्या है आपको पहला क्वेश्चन, हाँ ये। सो चलिए करते हैं बात। सो पहले क्वेश्चन के अंदर देखिए हमें यहाँ पर जो दे रखा है इसके करस्पॉन्डिंग हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो हमें प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट के दे रखा है उस के की के का यूज करना है, उसी फॉर्मेट में आंसर है, और साथ में उसकी हाइट दे रखी है हमें h और रेडियस दे रखी है कैपिटल आर। तो देख लेते हैं, मान लेते हैं कि हमारा जो कॉन है वो कुछ इस टाइप का है, ठीक है। और इस कॉन के अंदर, इस पार्ट के अंदर हमारे पास में क्या हो रहा है, लिक्विड है, ठीक है। इसकी रेडियस हमें आर दे रखी है। मान लेते हैं कि इस शॉर्ट पार्ट की रेडियस स्मॉल आर है, कैपिटल हाइट आपको टोटल एच दे रखी है। मान लेते हैं कि इस वाले पार्ट की जो हाइट है हमारे पास वो स्मॉल एच है। साथ में ये भी मान लेते हैं कि इसका जो एंगल है इसके साथ में ये कितना है, थीटा है। तो देखिए यहाँ से आपको एक रिलेशन मिल जाएगा जो आपका काम में आएगा, दैट is tan theta बराबर, ये थीटा है, ये एंगल 90 डिग्री है, तो टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर, थीटा के opposite r divide by base that is capital H, और स्मॉल के अंदर जब देखोगे तो small r divide by capital H. तो ये जो पार्ट है हमारा ये काम में आएगा क्वेश्चन के अंदर। आगे हम जब क्वेश्चन के अंदर वैल्यूज पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर देखते हैं हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है dv by d t will be proportional to minus s, ठीक है ना। क्या हो रहा है वो आपका जो लिक्विड है वो इवेपोरेटेड हो रहा है at the rate proportional to its surface area. Minus sign इसलिए क्योंकि वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और साथ में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, सरफेस एरिया के। So dv by d t is directly proportional to minus s. So dv by d t कितना आ जाएगा, प्रोपोर्शनल कांस्टेंट हमें k दे रखा है, सो माइनस के और s होता है आपका पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना, इसका एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. चलिए बात करते हैं इसका जो वॉल्यूम होगा हमारा v बराबर होगा आपका कितना, फोर बाई थ्री, इसका होता है pi by three into R square h, pi by three R square h. H की वैल्यू पुट करते देखिए यहाँ से स्मॉल एच बराबर हो जाएगा आर बाई टेन थीटा, तो v बराबर कितना हो गया बच्चों, pi upon three into R cube, यहां से कितना आएगा आर बाई टेन थीटा आएगा, सो ऊपर आकर वो कितना हो जाएगा बच्चों, कॉट थीटा। इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए किसके रेस्पेक्ट में, टी के रेस्पेक्ट में, तो देखिए कितना आएगा dv by D T बराबर हमें क्या मिल गया, dv by D T बराबर आ गया थ्री बाहर आ जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, पाई कॉट थीटा कांस्टेंट है और आर को डिफ्रेंशिएट कर दिया तो ये आ गया three R square into d R by D T. देखिए बच्चों dv by D T की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी, माइनस के पाई आर स्क्वायर, ये पुट कर दो यहाँ पर, माइनस का के पाई आर स्क्वायर बराबर पाई, यहाँ से जो तीन आया था वो तो हमने पाई बाई थ्री था, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, pi into R square cot theta into d R by D T. ठीक है, देखिए क्या कैंसिल आउट हो रहा है, पाई आर स्क्वायर दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, पाई भी और आर स्क्वायर भी कैंसिल आउट। तो फाइनली मेरे को क्या मिला, d R by D T cot theta उधर है और माइनस का के मेरे पास इधर बचा, तो मेरे को ऐसा दिखाई देगा माइनस का के इस साइड में और उधर में है d R by D T, तो डी आर को उधर रखते हैं और डी टी को ले आते हैं इधर और इसको इंटीग्रेट कर देते हैं कहां से कहां तक, ठीक है ना। देखिए टाइम t इक्वल टू जीरो से जो रेडियस है आपके पास में वो कहां से कहां वेरी कर रही है, जीरो से लेकर के आर तक, ठीक है। और इनिशियली आपका जब टाइम जीरो था, ठीक है, उस टाइम पर आपके पास में रेडियस कितनी थी, कैपिटल आर, और यहां पर आपके पास में जब टाइम टी होगा, ठीक है, तो आपको वो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है वहां पे। देखिए बच्चों कितना आएगा, माइनस का के, ये आएगा आपका जीरो माइनस टी बराबर यहाँ से कितना आ जाएगा, आर माइनस जीरो, आर वो आएगा, उसमें लिमिट पुट करेंगे तो R minus zero, so K T बराबर आ गया बच्चों यहाँ से आर। अब हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए टाइम चाहिए, ठीक है ना, कि आप the time after which the cone is empty, जब कॉन खाली हो जाएगा तब क्या टाइम होगा, तो टाइम टी बराबर हो जाएगा बच्चों आर अपॉन के। अच्छा, इसके अंदर साथ में एक चीज हमने भूल गए, देखिए यहाँ पर एक कॉट थीटा भी था, यहाँ पर डी आर के मल्टीप्लाई में क्या था, कॉट थीटा, वो भी रहेगा, ठीक है ना, cot theta cot theta into cot theta, so R cot theta. और देखिए यहाँ से मैं आर कॉट थीटा को क्या लिख सकता हूँ, ये नीचे आकर के ऊपर आ जाएगा, आर कॉट थीटा हो जाएगा मेरा कितना, एच, तो यहाँ से मेरे को कितना मिलेगा, टी बराबर हो जाएगा एच अपॉन के।
और h upon के आपका जो भी ऑप्शन है वो सही होगा, और ऐसा ऑप्शन दिया है आपको ऑप्शन नंबर थ्री जो कि आपका सही आंसर होगा। ठीक है, तो इसमें बस सिंपल था आपके पास में, थोड़ा सा इसका डायग्राम को समझना था और डायग्राम को समझ के ये आपको दे रखा है directly proportional to minus S, इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, डिफ्रेंशिएट करके वापस इंटीग्रेट कर दिया। टाइम टी पर आपके पास में आर कितना है, जीरो, और जब आर जीरो हो जा हो रहा है उस केस में आपको टाइम निकालना है, और इनिशियली आपके पास में इनिशियल जब टाइम जीरो है उस टाइम पर आपकी कैपिटल पूरा वो भरा हुआ है, उस टाइम पर आपका कितना है, कैपिटल आर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर टू के अंदर हमें पूछा बोला गया है, क्या बोला गया है देखो, the area of the region bounded by the curve defined by this and this, इन दोनों से बाउंडेड एरिया कितना होगा। देखिए माइनस पाई पाई थ्री से पाई पाई थ्री के बीच में ये कर्व है टेन एक्स का, और वाई का कर्व है आपका पाई पाई सिक्स से pi pi two cot x. तो देखिए बाउंडेड जो भी आएगा आपके पास में, क्योंकि उसकी लिमिट कम है तो उसी के अंदर बाउंडेड आएगा। ठीक है, तो कुछ इस टाइप से आपका उसका ग्राफ बनेगा। टेन एक्स का ग्राफ हम सबको पता है कि वैसे तो इस तरीके का बनता है, लेकिन आपको कॉट की जो लिमिट दे रखी है वो दे रखी है पाई पाई सिक्स से पाई पाई टू, तो मीन्स दोनों की लिमिट आपके पास में ये हो जाएगी आपकी पाई पाई सिक्स से लेकर के पाई पाई टू तक। लेकिन देखिए इसके साथ में ये है कि वो आपका टेन पाई पाई थ्री पे ही खत्म हो जाएगा, तो मीन्स दोनों की जो कॉमन लिमिट हो गई वो हो गई आपकी पाई पाई सिक्स से पाई पाई टू तक। और इसका किसके साथ में आपका एक्स एक्सिस के साथ में बाउंडेड, मीन्स आपको ये एरिया फाइंड आउट करना है। देखिए बच्चों पाई पाई सिक्स से पाई पाई फोर तक तो आपका कौन सा कर्व आ रहा है, यहां तक तो आ रहा है आपका टेन एक्स, और पाई पाई फोर से पाई पाई थ्री तक आपका कौन सा, ये पाई पाई थ्री होगा, पाई पाई थ्री तक आपका कौन सा आ रहा है, that is cot x into d x. इन दोनों के इंटीग्रेशन के फॉर्मूला में पता है, वो फॉर्मूला लगा देते हैं, देखते हैं कितना आएगा आंसर। यहाँ पर आएगा लॉग साइन अपॉन कॉस, ये होता है सेक एक्स का मॉड, प्लस इसमें वैल्यूज पुट करेंगे पाई पाई सिक्स से पाई पाई फोर। यहाँ पर आएगा log cos upon sine, so that is sine x, और इसके अंदर लिमिट पुट कर दी हमने पाई पाई फोर से लेके पाई पाई टू तक। तो देखिए बच्चों कितना आ रहा है, पाई पाई फोर पुट करेंगे यहाँ पर तो log sec pi pi four, sec pi pi four होता है रूट टू, तो ये बन जाएगा बच्चों L N of root two. Pi pi six होता है बच्चों two sec thirty degree, sec thirty degree होता है आपका कितना टू बाई रूट थ्री, तो ये बन जाएगा माइनस का L N two by root three. Sine pi pi two बच्चों कितना होता है वन, तो ये जीरो हो जाएगा, माइनस पाई पाई फोर पुट करेंगे तो ये आ जाएगा बच्चों L N of root one by root two, तो रूट टू कर देते तो ये प्लस हो जाएगा, so that will be also root two. तो कितना आ रहा है बच्चों देखिए log root two log root two, ये हो जाएगा आपका Two into L N of root two, उसको फॉर्मूला लगा दिया, वो बन जाएगा माइनस का एल एन टू और माइनस माइनस प्लस बन जाएगा एल एन रूट थ्री। कितना आ रहा है देखो बच्चों, इसमें से टू की पावर वन बाई टू तो ये बाहर आ जाएगा, तो ये बन गया बच्चों एल एन टू, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, माइनस एल एन टू और साथ में ये कितना बना हमारा, ये बन गया लॉग रूट थ्री, यही आ रहा है। एक बार चेक कर लें दोबारा, यहाँ पर पाई पाई टू नहीं था बच्चों, यहाँ पर पाई पाई थ्री था, ठीक है ना, तभी ये जीरो नहीं आएगा। यहाँ पर कितना आएगा sine root three by two और sine pi pi three sine root three by two, तो ये आएगा L N of root three by two, यहाँ पर जीरो नहीं होगा, ये L N of root three by two आएगा बच्चों। तो एक टर्म और रहेगी आपकी इसके साथ में log root three minus log two, ठीक है, L N of root three by two कितना आ रहा है देखो, ये तो कट जाएगा इससे, ये बन जाएगा two time L N root three, इसमें से भी टू भी बाहर आ जाएगा, तो ये बन जाएगा एल एन थ्री और माइनस एल एन टू। तो आपका फाइनली क्या बचा बच्चों, L N of three by two, और L N of three by two कौन सा ऑप्शन है, log three by two, that is third option again जो आपका क्या होगा यहाँ पर सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं question number three. Question number three क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर इस DIFFERENTIAL EQUATION दे रखी है, उस DIFFERENTIAL EQUATION को हमें क्या करना है बच्चों, सॉल्व करना है। सो चलिए करते हैं सॉल्व। कैसे करेंगे, जैसे अभी तक करते आए हैं। देखिए y by x काफी जगह पे दे रखा है, ठीक है ना, यहाँ पर भी एक y है, यहाँ पर भी एक x, x है, तो इसको इससे डिवाइड कर देते हैं। एक काम करते हैं, देखिए अंदर भी है यहाँ पर एक्स वाई है और वाई स्क्वायर है, ठीक है, तो एक काम करें, इसको इसको किससे डिवाइड करें, यहाँ से x गायब हो जाएगा, यहाँ से x, तो देखिए इसको करते हैं log cos y by x, cos y by x plus यहाँ से हमने इसको x से डिवाइड किया तो ये y by x बच जाएगा sin y by x, ठीक है ना। अंदर वाली टर्म को हमने x से डिवाइड किया, इसको किससे डिवाइड करें, इसको भी x से डिवाइड कर दो, तो ये बन जाएगा आपके पास में कितना y by x, ठीक है। अच्छा इसको y से डिवाइड कर देते ताकि ये कैंसिल आउट हो जाए, तो ये कितना हो गया dx, तो अंदर x से डिवाइड कर दिया, बाहर y से डिवाइड कर दिया। इसमें उल्टा करते हैं, इसमें क्या करें, अंदर तो किससे डिवाइड करें, बाहर तो x x cut गया, अंदर y से डिवाइड कर दो, तो ये बन गया sine y by x minus x upon y into cos y upon x, और साथ में आ जाएगा बच्चों dy, dx को भी इधर ले आइए तो dy by D x ऐसा आ जाएगा। अब y by x को t मान लेते हैं, ठीक है, y by x को t मानेंगे तो ये बन जाएगा देखो बच्चों cos t plus t into sine t, ठीक है, बराबर यहां पर आ जाएगा आपके पास में sine t यहां पर आएगा माइनस का cos t divide by t, तो t आ जाएगा यहां पर और साथ में आ जाएगा डिवाइड में, और dy by D x कितना आ जाएगा, देखिए y by x को t माना तो y बराबर x t, तो dy by D x आ गया बच्चों आपका, x का करेंगे तो t plus x into d t by d x, तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा हमारे पास में t plus x into d t by d x. ठीक है, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है और इसको सिंप्लीफाई करके हमें अपना आंसर निकालना है। तो देखिए सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो वेरिएबल को सेपरेट करेंगे। इस t को इधर मल्टीप्लाई किया तो ये बना बच्चों t cos t plus t square sine t divide by, इससे डिवाइड कर दिया that is t sine t minus cos t. ये तो आपका लेफ्ट हैंड साइड का पार्ट हो गया। इसमें से माइनस टी को इधर लेके आएंगे तो इधर आ जाएगा आपके पास में x into d t by d x. देखिए बच्चों कितना आ रहा है, t cos t, इधर आएगा आपके पास में माइनस का t cos t हट जाएगा इसके साथ, t square sine t इधर से आएगा आपके पास में कितना, देखिए ये तो आएगा प्लस का और ये आएगा माइनस टी, ये प्लस का आएगा, तो t sine square t हटेगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so two t cos t by two रह जाएगा, टू टी कॉस टी ये ऊपर रहेगा और नीचे आएगा बच्चों t sine t minus cos t, minus cos t बराबर x into d t by d x. इसके अंदर देखिए वेरिएबल को सेपरेट करते हैं, इस टर्म को ऊपर लेके जाते हैं, उसको नीचे लेके आते हैं। तो उधर तो आएगा देखिए बच्चों हमारे पास में डी एक्स बाई एक्स, ये तो लेफ्ट हैंड साइड रहेगी और राइट हैंड साइड हो जाएगी हमारे पास में क्या, इसके ऊपर आ जाएगा t sin t, साथ में आएगा बच्चों minus cos t divide by, ये आ जाएगा आपके पास में टू को भी उधर ही रख लीजिए, ठीक है ना, टू को भी वहीं रख लीजिए। तो यहाँ से कितना आ जाएगा ये, आ, ये आ जाएगा आपके पास में t sine t minus cos t upon t cos t, t cos t. देखिए कितना आ रहा है, देखिए ठीक है, टी साइन टी माइनस ये आ गया इंटू डी टी। अब देखो अगर मैं नीचे वाले को अल्फा मानता हूं तो ऊपर क्या बन रहा है बच्चों, अगर मैं इसको अल्फा मान लिया, किसको, टी कॉस टी को अल्फा मान लिया, तो इसका डिफरेंशिएशन टी का होगा कॉस टी, और कॉस का करेंगे तो आएगा बच्चों माइनस का t sine t into d t बराबर डी अल्फा। तो ये क्या बन गया देखो बच्चों, ये बना L N of x square बराबर, ये बनेगा minus L N of t, L N of alpha, that is alpha की वैल्यू वापस पुट कर दी टी कॉस टी, और साथ में आ जाएगा आपके सामने एल एन ऑफ सी।
तो यहां से कितना आ रहा है देखिए बच्चों, यहां से इस ये भी उधर चला जाएगा तो आपके सामने आ जाएगा x square t cos t बराबर सी। टी की वैल्यू पुट कर दीजिए y x, y by x, तो देखिए आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, एक x cut जाएगा, x into y cos y by x बराबर c। जो तीसरा ऑप्शन है वो हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए आगे बात करते हैं question number four. Question number four में देखिए हमें क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें बोला गया है कि the area of the region bounded by the curve this and this and the line x equal to zero and x equal to pi by four। देखिए x बराबर जीरो पर ये वन अपॉन कॉस एक्स, ये भी वन बाई कॉस एक्स। अब इसकी वैल्यू तो बढ़ रही है और इसकी वैल्यू कम हो रही है, इसका मतलब ये ग्राफ ऊपर होगा, ये आपके पास में क्या होगा, नीचे होगा। ठीक है, तो क्या होगा, आपको जीरो से पाई पाई इंटीग्रेट करना है एक्चुअली किसको, one plus sine x by cos x का रूट और minus one minus sine x upon cos x का रूट। ठीक है, ये इससे बड़ा होगा, इसको आप चेक कर सकते हो अलग अलग तरीके से, ठीक है ना, इसको रेशनलाइज करके देख सकते हो, ठीक है, या इसमें वैल्यूज पुट करके देख सकते हो, जीरो से पाई पाई फोर के बीच का थर्टी डिग्री पुट कर लीजिए। ठीक है, ये वाली क्वांटिटी ज्यादा होगी, ये क्वांटिटी आपकी कम होगी, तो ये ऊपर होगा, ये नीचे होगा। और एरिया का कॉन्सेप्ट होता है कि अपर कर्व माइनस लोअर कर्व हमें इंटीग्रेट करना है। अब देखिए अकॉर्डिंग टू ऑप्शन अगर हम देखें तो हमें हमें कंप्लीट इंटीग्रेशन नहीं करना है, ठीक है, हमें आधा ही करके छोड़ देना है, ठीक है ना, ऑप्शंस को ध्यान में रखते हुए। तो हम क्या करते हैं, जैसे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं उसके करस्पॉन्डिंग साइन एक्स के अंदर फॉर्मूला लगा देते हैं टेन टू थीटा वाला, two tan x by two divide by one plus tan square x by two, और ऐसे ही कॉस एक्स में लगा देते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पर ऊपर आपके पास में फॉर्मूला लगाओगे तो वन प्लस दिस है तो ये ऊपर जाके एलसीएम आएगा और रूट से ये कट जाएगा, तो ये बनेगा आपके पास में one plus tan x by two का होल स्क्वायर, ठीक है ना, one plus tan x by two का होल स्क्वायर, और वो कट जाएगा, माइनस यहां बनेगा आपके पास में one minus tan x by two का होल स्क्वायर, और स्क्वायर जब कटता है तो आप सबको पता होगा बच्चों मोड आता है, और नीचे दोनों के अंदर क्या बनेगा कॉस एक्स, ठीक है, तो कॉस एक्स के अंदर चाहे इसमें देखें या इसमें देखें, ठीक है ना, one minus tan square x by two upon one plus tan square x by two, तो दोनों ही केस में आएगा आपके सामने one minus tan square x by two. ठीक है, अब बात करते हैं इसको सिंप्लीफिकेशन की। तो मोड जब हटाएंगे जीरो से पाई पाई फोर के अंदर, ठीक है, तो ये ये तो पॉजिटिव क्वांटिटी है, सीधा हट जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर भी वन माइनस ये पॉजिटिव होगा क्योंकि ये 22.5 डिग्री तक ही जाएगा, तो वन से वन कट जाएगा और आपको मिल जाएगा two tan x by two divide by root over one minus tan square x by two.
इसको देखिए बच्चों, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं किससे, one plus tan square x से, क्योंकि हमें sec square x by two चाहिए ऊपर, तो sec square x by two और नीचे जो sec square x by two आएगा उसको लिख दिया one plus tan square x by two. Tan x को टी पुट कर लिया बच्चों, तो देखिए ऊपर तो कितना आएगा आपके पास में, ऊपर तो आएगा फोर टी डी टी। फोर कैसे आएगा, क्योंकि टेन एक्स बाई टू को पुट किया तो एक वन बाई टू वहां से भी आएगा फोर टी डी टी। नीचे आएगा आपके पास में वन प्लस टी स्क्वायर और साथ में आएगा रूट के अंदर वन माइनस टी स्क्वायर, और पावर के अंदर जब x zero होगा तो जीरो, और देखिए पाई पाई फोर और x बाई टू था तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री आ जाएगा, जिस पर आपका टेन कितना होता है रूट टू माइनस वन। तो आपका इंटीग्रेशन इस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा और ऐसा ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सेकंड ऑप्शन। आगे बात करते हैं next, that is question number five. Question number five देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको बोला गया है कि the area of the region bounded by the curve this and this, इन दोनों कर्व से बाउंडेड एरिया क्या होगा वो हमें फाइंड आउट करना है। सो चलिए बात करते हैं। देखिए y स्क्वायर बराबर टू एक्स प्लस वन, ये आपके सामने ऐसा एक पैराबोला है, y स्क्वायर बराबर टू एक्स प्लस वन और x प्लस वाई बराबर वन, ठीक है ना, पॉजिटिव x और नेगेटिव y पर इंटरसेप्ट करने वाली एक लाइन है और कहां पे कट करेगी, माइनस वन पे। ठीक है, तो इसके अंदर अगर मैं y को माइनस वन पुट कर, इसके अंदर अगर देखें हम दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट पहले देख लें, तो उसमें पुट कर दो y या x को, किसी को x की जगह पे पुट कर दो y स्क्वायर बराबर टू, x की जगह पे y प्लस वन और साथ में कितना है प्लस वन, तो ये आ जाएगा बच्चों y square plus two y है जो इधर आके minus two y minus three बराबर जीरो, तो y minus three into y plus one, तो y बराबर माइनस वन और y बराबर थ्री पर ये आपको क्या कर रही है इंटरसेक्ट, तो माइनस वन आपका यही पॉइंट था, ठीक है, और ऊपर आपको इंटरसेक्ट करेगी कहाँ पे, थ्री पे। तो ये ऐसी कोई एक लाइन है जो आपको इसको क्या कर रही है, कट कर रही है। Area of the region bounded by the curve this and this, इनसे बाउंडेड एरिया चाहिए, मीन्स हमें ये वाला एरिया फाइंड आउट करना है। तो देखिए बच्चों इसको कैसे करेंगे, इसमें हम क्या करते हैं, y की हमारे पास में लिमिट है माइनस वन से थ्री, तो इसके अंदर हम क्या कर देते हैं, राइट माइनस लेफ्ट कर्व लगा देते हैं। राइट कर्व है हमारा y बराबर x माइनस वन, उधर स्ट्रेट लाइन है हमारी, माइनस इधर हमारे पास में ये कर्व है, तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी बच्चों कितनी, अच्छा x की वैल्यू पुट करनी है तो x की वैल्यू आएगी वहां से बच्चों y plus one, y plus one minus इधर से x की वैल्यू आएगी y square minus one divide by two, ठीक है, और इसे हमें इंटीग्रेट करना है बच्चों कहां से कहां तक, माइनस वन से लेके थ्री तक इंटू डी वाई।
ठीक है, जैसे इंटीग्रेट करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा सीधा, क्योंकि हमने राइट माइनस लेफ्ट का कॉन्सेप्ट लगाया है। Y का integration y square by two, minus y square by two का इंटीग्रेशन माइनस का y cube by three, y cube by six, two पहले से प्रेजेंट है, one plus one by two हो गया बच्चों थ्री बाई टू, सो ये बन जाएगा three by two into y. इसमें पुट कर दीजिए लिमिट माइनस एक से लेकर के <coughs> तीन तक, देखिए कितना आ रहा है, तीन पुट किया नाइन बाई टू, यहां तीन पुट किया तो एक थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, सो माइनस का नाइन बाई टू अगेन, ठीक है ना, एक थ्री कैंसिल आउट हो गया, सो नाइन बाई टू, यहां तीन पुट किया so three into three that is again nine by two, minus sign, minus one put किया one by two, minus minus one put किया सो प्लस वन बाई सिक्स, ये प्लस इसलिए हो गया क्योंकि वाई स्क्वायर था, इसकी वैल्यू माइनस में आएगी, और ये बच्चों बनेगा minus three by two into minus one, तो ये आ जाएगा। तो देखिए कितना आ रहा है, यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, इसका एलसीएम आएगा बच्चों आपका कितना सिक्स, टू से भाग दिया three, three into nine twenty seven, two से इसमें डिवाइड किया three, three into minus one that is minus three, six से आएगा बच्चों माइनस वन, टू से करेंगे फिर से तो थ्री इंटू थ्री, इस बार फिर से आएगा बच्चों प्लस का नाइन, तो कितना आ रहा है twenty seven plus nine thirty six minus four, so there will be thirty two by six, ये आपका आंसर है। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है बच्चों, ऐसा ऑप्शन है आपका again third, that is sixteen by three. ठीक, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, बस आपको थोड़ा तरीके से इसको इंटीग्रेट करना था। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको क्या करना है, area bounded by the curve this and x axis and the ordinate x बराबर टू एंड फोर। देखिए ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन लग रहा है, y बराबर eight by x square plus one, ठीक है ना, ऐसा कर्व है आपका कोई भी एक, ठीक है ना, y बराबर वन, इसको इंटीग्रेट करना है आपको x बराबर दो से लेकर के चार तक, मीन्स इससे बाउंडेड एरिया निकालना है, तो ऐसा एरिया आएगा कुछ, ठीक है, x बराबर टू, x बराबर फोर, एक्स एक्सिस और this curve, तो इसको इंटीग्रेट कर दीजिए बस सिंपल टू से चार तक, और यहां पर आ जाएगा one plus eight by x square into d x, ये आ जाएगा x minus eight upon x, limit put कर दीजिए टू से फोर तक, four minus two is two, minus eight कितना आ जाएगा बच्चों one by four minus one by two, multiply कर दीजिए two minus eight upon four is minus two, और साथ में आ जाएगा बच्चों प्लस फोर, ये कट जाएगा और ये आपका आंसर आ जाएगा। तो फोर अगेन आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो क्या होगा, सही होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर आपको इस differential EQUATION को सॉल्व करना है और ये कौन सी differential EQUATION है, y1 y1 square means जिसकी पावर ज्यादा है। ऐसी differential EQUATION को हम कैसे करते हैं बच्चों, आप सबको पता होगा। हम सबसे पहले मान लेते हैं कि dy by D x कितना है मेरा, p है। अगर देखिए dy by D x p है तो इसको ये हो गया आपका y plus P x बराबर p square into x की पावर फोर। और इसको बच्चों कभी भी हम कई बार फैक्टराइजेशन हो जाते हैं लेकिन ज़्यादातर डायरेक्ट फैक्टराइजेशन नहीं होते हैं, तो इसको हम एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे किसके रेस्पेक्ट में, x के रेस्पेक्ट में। तो dy by D x जिसको हमने इसका x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, dy by D x जिसको हमने क्या माना p, x का करेंगे तो p बचेगा और p का करेंगे तो आएगा x into d p by d x बराबर p square two p x की power four into d p by d x और साथ में आएगा बच्चों four into x cube into p square. देखिए कितना आ रहा है, two p plus x into d p by d x और यहां से कितना आ रहा है बच्चों, यहां से क्या कॉमन आ रहा है, टू कॉमन आ जाएगा, एक्स क्यूब कॉमन आ जाएगा, पी कॉमन आ जाएगा। तो यहां पर कितना बच रहा है देखो बच्चों, x d p by d x, x into d p by d x plus two common आया, टू बचेगा, एक्स क्यूब कॉमन आ गया, पी कॉमन आ गया, तो एक पी बच जाएगा। तो देखिए दोनों से हमें क्या मिला, दोनों से हमें दो वैल्यूज मिलेगी। एक तो मिलेगा p बराबर, इसको इधर ला करके कॉमन जब लेंगे, ठीक है ना, एक तो p बराबर आएगा बच्चों one upon two x cube, ठीक है, और दूसरा आएगा हमारे पास में कितना, x into d p by d x बराबर माइनस का टू पी। तो देखिए ये दो सॉल्यूशन आए हमारे पास में यहाँ से, एक तो p की वैल्यू आ गई one upon two x cube और दूसरा हमारे पास में कितना आ गया, दूसरा आ गया हमारे पास में x into d p by d x बराबर माइनस टू पी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहले वाला, अगर हम p की वैल्यू इसमें पुट करते हैं तो देखिए कितना आएगा, p की वैल्यू कितनी आ रही है मेरे पास, p की वैल्यू आ रही है minus one upon two x cube. देखिए ये इस इधर आ जाएगा तो उसमें माइनस साइन आएगा और ये वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो हमें मिलेगा देखिए y plus y one, y one कितना होगा बच्चों, dy by d x that is p, और p की वैल्यू आ गई x into y one that is two x cube equal to में y one square, y one square कितना हो जाएगा बच्चों, y one square means dy by d x का whole square means p square, और पी स्क्वायर की वैल्यू आ गई मेरे पास वन अपॉन टू एक्स की पावर सिक्स और यहां पर आ जाएगा फोर और साथ में है x की पावर फोर। तो कितना आ रहा है देखिए, यहां से मेरे को मिल रहा है y plus X divide by two x cube, so there will be one upon two x square बराबर के अंदर मेरे पास में कितना आ गया, इक्वल टू में मेरे पास में आ गया, यहाँ से एक एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो one upon two x square, तो इससे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, नहीं यहाँ से फोर एक्स स्क्वायर आएगा, तो यहाँ से y बराबर आ रहा है मेरे पास ये, लेकिन ये तो मेरे पास में क्या आ गया, एक सीधा कर्व आ गया, एक आपके पास में सिंपल कर्व आ गया, ठीक है। अब देखते हैं कि इससे कितना आ रहा है, ठीक है, क्योंकि ऐसा ऑप्शन तो हमें कोई दिया गया नहीं जिसके अंदर कांस्टेंट वगैरह कुछ आ नहीं रहा है। तो दूसरे वाले को करने के लिए इसको इंटीग्रेट किया और इसको इंटीग्रेट करेंगे तो p को नीचे ले आए, dp by p बराबर माइनस का टू डी एक्स बाई x, इसको इंटीग्रेट कर दिया बच्चों तो आएगा एल एन पी बराबर माइनस का L N x plus L N C. तो यहां से क्या आ रहा है बच्चों, यहां से आ रहा है p इन बराबर c अपॉन एक्स स्क्वायर। देखिए p क्या ये वैल्यू पुट करते हैं तो शायद हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए बच्चों इस बार इसमें पुट किया y p बराबर हमने कितना c अपॉन एक्स स्क्वायर, तो देखिए कितना आ रहा है y प्लस p की जगह पर c x by x square, तो एक x कट जाएगा और यहां पर हमें मिलेगा ऊपर c और नीचे एक x बच जाएगा हमारा बराबर सी स्क्वायर और बाई एक्स स्क्वायर, तो ऊपर से एक एक्स स्क्वायर कट जाएगा, तो फाइनली मेरे पास में आया एक्स वाई प्लस सी बराबर c square into x cube, ठीक है, इस टाइप से आ रहा है, ठीक है ना। इसका स्क्वायर करेंगे तो x की पावर फोर आएगा, सॉरी x की पावर फोर आएगा तो ये पूरा ही कट जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ x आएगा, तो एक्स वाई प्लस सी बराबर सी स्क्वायर एक्स, बिल्कुल ये देखिए ये रहा ऑप्शन हमारा, एक्स वाई प्लस सी बराबर सी स्क्वायर एक्स, और हमारा सेकंड ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारे सारे सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस। आगे बात करते हैं चलिए पैसेज के बारे में। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे पैराग्राफ वन, और पैराग्राफ वन में देखिए हमें क्या दिया गया है। For j equal to zero one two up to n, let S j be the area of the region bounded by the x axis and this curve. For j pi से ग्रेटर देन है x और लेस देन है j प्लस वन पाई से। तो देखिए पहला क्वेश्चन एस जीरो निकालना है। एस जीरो मतलब एस जे से रिप्रेजेंट किया गया है, तो ये लिमिट क्या हो जाएगी आपकी, जीरो से लेकर के पाई तक हो जाएगी, और आपका कर्व है कितना, y बराबर sine x divide by e की पावर x। तो एक्चुअली आपको इसको इंटीग्रेट करना है कहां से कहां तक, जीरो से लेके पाई तक इंटू डी एक्स, ठीक है, क्योंकि जीरो से पाई में ये भी ऊपर रहेगा और ये भी पॉजिटिव है, तो आपके पास में एक पॉजिटिव क्वांटिटीज आएगी। x बराबर जीरो पर जीरो है और पाई के ऊपर वापस जीरो आएगा, तो घूम के आपके पास में एक बाउंडेड कर्व बनेगा इस टाइप का। इसको इंटीग्रेट करने के लिए हमें इसमें फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, e to the power minus x into sine x into d x.
और इसके अंदर कैसे फॉर्मूला लगाएंगे ये आप सबको पता होगा बच्चों, ठीक है। पहले माइनस एक्स को टी पुट कर ले, ठीक है, तो आपका ये जो फॉर्मूला है, ये जो लिमिट है वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी जीरो से माइनस पाई, बाहर minus sign e to the power t, x को हमने पुट किया तो साइन ऑफ माइनस थीटा ये वापस प्लस हो जाएगा, that is sine t into d t. लेकिन लिमिट के अंदर आपके पास में माइनस आ जाएगा क्योंकि x को हमने क्या पुट कर दिया बच्चों, माइनस टी। तो x बराबर जीरो पर तो जीरो होगा, बट x बराबर पाई पर कितना हो जाएगा, माइनस पाई। इसमें देखिए बच्चों सीधा फॉर्मूला लगता है, एक तरीका होता है करने का, आप भी ऐसे ही कीजिए। e की पावर t तो बाहर रखिए, या e की पावर t को पहला फंक्शन और sin t का इंटीग्रेशन क्या होगा, माइनस का cos t, ठीक है। फिर माइनस साइन पहले का डिफरेंशिएशन और इसी का इंटीग्रेशन, और इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, माइनस कॉस का होगा माइनस का साइन t, और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा बच्चों, डिवाइड में आएगा, आता है a square plus b square, इसमें वन है, इसमें भी वन है, सो डिवाइड में आ जाएगा टू, और इसमें लिमिट पुट कर दीजिए कहां से कहां तक, जीरो से लेकर के माइनस पाई तक। तो देखिए कितना आएगा, यहां पर माइनस पाई पुट करेंगे तो ये बनेगा बच्चों e to the power minus pi, और cos of minus pi minus one, तो ये बन गया प्लस वन। यहां पाई पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो पुट करेंगे तो ये बनेगा बच्चों कॉस जीरो, और कॉस जीरो, लेकिन यहां पर भी आपके पास में कितना बन जाएगा, यहां पर आपके पास में आ जाएगा कितना, e की पावर जीरो, और e की पावर जीरो वन होता है, तो साथ में बच्चों यहां पर कितना आएगा, e to the power minus pi minus sign, zero put किया तो वन, और कॉस जीरो होता है आपके पास में वन, तो वन वन कितना हो जाएगा प्लस वन, और वापस यहाँ जीरो पुट करेंगे तो फिर से जीरो हो जाएगा, डिवाइड बाई टू। तो यही मेरा क्या हो जाएगा answer, e to the power minus pi plus one upon two. ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन जो कि सही होगा। ये तरीका याद रखिए बच्चों, बहुत अच्छा तरीका है। पहला फंक्शन एज it is, दूसरे का इंटीग्रेशन, फिर इसका डिफरेंशिएशन और इसी का इंटीग्रेशन, ठीक है, बस divide by a square plus b square, नहीं तो इसका इंटीग्रेशन काफी लंबा हो जाता है और फिर हमें उसको करने में काफी प्रॉब्लम आती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number two. इसी का देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन टू, देखिए कितना आ रहा है। क्वेश्चन टू के अंदर आपसे पूछा है वही पैसेज जो आपको पीछे दिया गया था, ठीक है, S two thousand nine divide by S two thousand ten. देखिए क्या था हमारे पास में, वहां पर आपको याद होगा फंक्शन, वहां पर फंक्शन था हमारा y into e to the power x बराबर साइन एक्स, ठीक है। हमें इसको इंटीग्रेट करना है कहां से कहां तक, S two thousand nine से एस टू थाउजेंड टेन तक। तो देखिए ऊपर तो जो हमारे पास में लिमिट आएगी वो आएगी टू थाउजेंड नाइन पाई से लेकर के टू थाउजेंड टेन पाई, और नीचे आपके पास में इंटीग्रेशन में लिमिट आएगी बच्चों टू थाउजेंड टेन पाई से 2011 पाई। और यहां पर कितना आ जाएगा बच्चों, यहां पर आ जाएगा e to the power minus x into sine x, और यहां पर भी आ जाएगा बच्चों e to the power minus x into sine x. अब देखिए इसको हमें इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्यों? क्योंकि ये तो कन्वर्ट हो जाएगा। यहां पर देखिए 2011 है, यहां पर <coughs> 2010 है, तो हम एक काम करते हैं, हम x को पुट कर देते हैं कितना, t को पुट कर देते हैं x plus one. जैसे ही x 2009 होगा ये 2010 हो जाएगा, 2009 पाई, और जैसे ये 2010 होगा ये 2011 पाई हो जाएगा, x plus pi put कर देते हैं। तो देखिए कितना आएगा, ऊपर वाला इंटीग्रेशन बन जाएगा मेरा e to the power minus pi, उसको बाहर ले लिया, कांस्टेंट है, e to the power minus x, यहां पर देखिए यहां बनेगा साइन x की जगह पर कितना आएगा t minus pi, ठीक है ना, साइन पाई माइनस थीटा, ठीक है ना, जो आपके पास में बाहर आकर के कितना हो जाएगा e to the power minus x, x की जगह पुट कर दीजिए, देखिए साइन x की क्या पुट करेंगे t minus pi, minus sign को बाहर निकाला सो माइनस का साइन पाई माइनस टी, ठीक है, और साइन पाई माइनस टी वापस कितना आ जाएगा साइन टी, तो ये आ जाएगा साइन टी। 2009 पुट किया x की वैल्यू 2009 पाई, तो ये बन गया 2010 पाई, और ये कितना बन जाएगा बच्चों ऊपर वाला, ऊपर वाला बन जाएगा आपके पास में कितना, आ, ये अच्छा यहाँ पर एक माइनस साइन भी आएगा इसकी वजह से, ऊपर बन जाएगा 2011 पाई डिवाइड बाई नीचे है आपके पास में 2010 पाई और divide by 2011 pi, e to the power minus x into sine x. अब देखिए बच्चों इसका एरिया जो भी आएगा और इसका एरिया जो भी आएगा बराबर आएगा, क्योंकि दोनों की लिमिट सेम है, दोनों का फंक्शन सेम है, तो इसको आप इससे काट सकते हो, तो ये आएगा minus e to the power minus pi. लेकिन क्योंकि ये दो एरिया का रेशियो है जो कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इसका आंसर आ जाएगा e to the power minus pi. ऊपर पावर में पाई हो सकता है बट बाहर माइनस साइन नहीं हो सकता। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारा, पहला ऑप्शन, जो कि आपका क्या होगा सही आंसर। ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 9। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 10 में हमें क्या दिया है, देखो फिर से एक पैसेज, इस पैसेज में देखो क्या है, इस बार हमें दे रखा है कि ये जो EQUATION है इसे हमें सॉल्व करना है, DIFFERENTIAL EQUATION है। कैसे सॉल्व करेंगे, इसको डिवाइड कर दिया dy by d x plus two x upon one plus x square और साथ में आ जाएगा मेरा कितना y बराबर four x square divide by one plus x square. ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा, इंटीग्रेट करेंगे तो आएगा y into Log one plus x square, log cut जाएगा, so one plus x square, क्यों ई की पावर में होता है, बराबर फोर एक्स स्क्वायर, इसको वन प्लस एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो डिनोमिनेटर हट जाएगा, इंटू डी एक्स, और इसको क्या करना है, इंटीग्रेट। देखिए देखिए कितना आ रहा है, इसका इंटीग्रेशन आएगा four x cube by three plus c y into one plus x square. अब देखिए हमें कुछ दे रखा है क्या इसमें साथ में और, this curve differential equation this and passes through origin. X को जीरो पुट करेंगे तो y zero आएगा, तो इसमें पुट करेंगे तो यहाँ से c की वैल्यू जीरो आ जाएगी, और हमारा जो फंक्शन है वो फंक्शन मिल गया हमें y बराबर कितना, y बराबर four x cube by three into one plus x square. अब देखिए हमें क्या करना है, हमें चेक करना है कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग है for x belong to real number, ठीक है, इसके अंदर कोई मिनिमा या मैक्सिमा पॉइंट है, या इसके अंदर कोई भी पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है क्या, ये सारे चीजें हमें डिस्कस करनी है, ठीक है। तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएशन करते हैं, इसका कोई काम नहीं, इसको मिटा देते हैं वापस। देखिए कितना आ रहा है, क्योंकि ये तो हमारा इंटीग्रेशन हो चुका है, और जो इंटीग्रेशन हो चुका है उसको अब हमें वापस देखने की जरूरत नहीं है, तो यहीं पे कर लेते हैं इसका डिफ्रेंशिएशन। देखिए कितना आ रहा है, नीचे आएगा देखिए three time one plus x square का स्क्वायर, फोर बाई थ्री को तो बाहर रख लो, ठीक है, उसको डिफ्रेंशिएशन की कोई जरूरत नहीं है। ऊपर किया एक्स क्यूब का differentiation that is three x square, और नीचे वाला as it is one plus x square minus नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स और ऊपर वाला as it is x cube. तो देखिए कितना आ रहा है, यहां से एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, तो फोर पहले से था तो फोर एक्स स्क्वायर, यहां बचेगा देखो three plus three x square और माइनस टू एक्स स्क्वायर, तो three into one x square तो बाहर आ गया, three plus three x square minus two x square that is x square divide by three time one plus x square. यहां से अगर हम देखें तो जो एफ डैश एक्स है मेरा वो x इक्वल टू जीरो के ऊपर क्या है, इधर भी पॉजिटिव है इधर भी पॉजिटिव है, और कोई मेरा फैक्टर आ नहीं रहा है। इसका क्या मतलब हुआ कि ये फंक्शन मेरा हमेशा ही इंक्रीजिंग है, पहला फॉर ऑल रियल नंबर ये सही है। पॉइंट ऑफ मैक्सिमा मिनिमा होगा नहीं, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होगा, बट हमें दे रखा है नो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, इसलिए ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। तो सिर्फ पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। इसको रखते हैं, ठीक है, और अगले पे क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्या है, अगले क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है कि एरिया क्या होगा, ठीक है ना, इससे बाउंडेड एरिया कितना होगा, area enclose by the y बराबर f इनवर्स एक्स। अच्छा, इस फंक्शन से नहीं निकालना है, f इनवर्स एक्स से निकालना है। The x axis and the ordinate at x equal to two by three. तो देखिए ये फंक्शन हमेशा इंक्रीजिंग था, हमने देखा, ठीक है। तो x बराबर जीरो पर इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो, और टू बाई थ्री आएगा ये कब, जब इसके अंदर x की वैल्यू हम वन पुट करेंगे। और देखिए अगर ऐसा कोई फंक्शन होता है तो हमने एरिया में पढ़ा था, हमसे कौन सा एरिया पूछा गया है, हमसे ये एरिया पूछा गया है, ठीक है। x बराबर वन पर ये कितना है, टू बाई थ्री, जो आपको दे रखा है x बराबर टू बाई थ्री। देखिए x बराबर टू बाई थ्री इनवर्स का है तो यहां पर क्या हो जाएगा, y का मान हो जाएगा। तो ये एरिया कैसे निकालेंगे, इस रेक्टेंगल का area that is two by three minus zero से वन में अपने फंक्शन को इंटीग्रेट कर दो। आपका फंक्शन क्या था, four x cube divide by three time one plus x square. इसको हम आराम से इंटीग्रेट कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर को टी मान लिया और इसको इंटीग्रेट कर दिया, देख लीजिए आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जो भी आपका आंसर आएगा यहाँ पर, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन आप लोग कर सकते हैं आराम से। आगे बात करते हैं चलिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में कि उनका सॉल्यूशन कैसे किया जाएगा। चलिए देखते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, और उसका पहला क्वेश्चन है हमारा, देखिए the solution of the equation this is are given by. इस EQUATION का सॉल्यूशन कैसे दिया जाएगा। तो देखिए इस बार यहाँ पर फैक्टराइजेशन हो रहे हैं, जैसे मैंने कहा कई बार फैक्टराइजेशन हो जाते हैं, तो इसके फैक्टराइजेशन कर देंगे हम d y by d x plus e की पावर एक्स और d y by d x minus e की पावर प्लस, सॉरी यहाँ पर माइनस साइन आएगा, माइनस ई की पावर माइनस एक्स बराबर जीरो। इसको मल्टीप्लाई करो, देखो यही आ रहा है। इसको इंटीग्रेट किया, या तो ये जीरो होगा या दूसरा जीरो होगा। So d y by d x बराबर ई की पावर एक्स या d y by d x बराबर ई की पावर माइनस एक्स। इससे मिलेगा y बराबर ई की पावर x प्लस सी और इससे मिलेगा y बराबर माइनस ई की power minus x plus c. देखो y प्लस ई की power minus x plus c पहला ऑप्शन सही हो गया, माइनस वाला प्लस हो जाएगा उधर जाकर के, y माइनस ई की पावर माइनस एक्स गलत हो जाएगा क्योंकि इधर आके प्लस होगा, y प्लस ई की पावर x ये गलत हो गया, y माइनस ई की पावर x प्लस सी ये भी हमारा क्या हो गया, सही हो गया। तो ये तो है हमारा चौथा ऑप्शन और ये है हमारा पहला ऑप्शन, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपको बोला गया कि इसकी ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी क्या होगी। ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी निकालने का क्या तरीका होता है बच्चों, इसको डिफरेंशिएशन करते हैं तो आता है के स्क्वायर बाई एक्स को d y by d x बराबर minus k square by x square. इसके बाद में क्या करते हैं, इसके बाद में dy by D x को रिप्लेस कर देते हैं minus d x upon d y से, और फिर वापस इसको इंटीग्रेट करते हैं और देखते हैं कि क्या आता है, minus k square by x square. देखिए कितना आ रहा है। यहां पर अगर हम इसको उधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे तो माइनस साइन से माइनस साइन कट जाएगा, और माइनस साइन कटने के बाद में हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा एक्स स्क्वायर, के स्क्वायर हमें यहाँ पर दे रखा था, ठीक है, तो x square into d x और इधर आ जाएगा हमारे पास में कितना डी वाई और साथ में कितना के स्क्वायर। अच्छा के स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूं, एक्स इंटू वाई लिख सकता हूं। तो देखिए बच्चों एक्स से एक्स कट जाएगा, तो एक्स इंटू डी एक्स क्या बन जाएगा आपका, x square by two, y into d y बन जाएगा बच्चों वाई स्क्वायर बाई टू बराबर एक नया कांस्टेंट जिसको नाम दे दिया ए स्क्वायर। तो x square minus y square बराबर कितना आ गया आपके पास, a square, two a square या ए स्क्वायर, इसको एक नया कांस्टेंट फिर नाम दे सकते हैं। तो ये क्या है, ये आपके इस टाइप की EQUATION आ रही है, और ये किस चीज की EQUATION है, ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की EQUATION है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको यहां पर बोला गया है कि इस फंक्शन का फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x है for all real number x, then the area bounded by the curve fx with the axis from x बराबर minus one to one is equal to. देखिए x बराबर माइनस वन से वन में इंटीग्रेशन निकालना है किसका, फ्रैक्शनल पार्ट x का, तो एक ये बनेगा और एक ये बनेगा। तो x axis के साथ में एरिया क्या आएगा, एक तो ये वाला पार्ट और दूसरा ये वाला पार्ट, दोनों ट्रायंगल की हाइट सेम है तो टोटल एक साथ निकाल दो। बेस कितना हो गया two, so one by two into two और हाइट सेम है that is one, to से टू कट जाएगा तो आपका एरिया आएगा बच्चों वन। लेकिन वन अब हमें किसी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इनको इंटीग्रेट करना पड़ेगा और चेक करना पड़ेगा कि कौन से इंटीग्रेशन वन आ रहा है। तो देखिए बच्चों इन सब में किंग्स रूल लगेगा और किंग्स रूल लगने के बाद में आप सबको पता होगा इनका आंसर क्या आता है, one by two into three minus two by two. तो ये तो वन के बराबर नहीं है, तो पहला तो गलत हो गया। ठीक है, ये कट जाता है पूरा, सिर्फ पावर बाई टू आ जाता है। यहां पर देखो two time three minus two by two, यहां वन आ जाएगा, तो ये आपका सही ऑप्शन है। इसमें देखिए कितना आ रहा है, pi by four pi by two minus zero, divide by two, ये वन नहीं आ रहा है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। यहां देखो four upon pi, pi pi two minus zero divide by two, pi से पाई चला जाएगा, टू से टू टाइम, इस टू से टू, ये वन आ जाएगा फिर से। तो एक तो दूसरा ऑप्शन वन आ रहा है, एक चौथा ऑप्शन वन आ रहा है। अच्छा ये कैसे किया हमने, क्योंकि देखिए ये वन हो जाता है जब किंग्स रूल लगता है, ठीक है, आपके पास में दो टर्म होती है, ठीक है, ये अगर आपके ऊपर रूट कॉट एक्स है, अब अगर टेन बन जा रहा है that means King's rule लग जाएगा और सीधा आपके पास ये फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला लगा दो, upper limit minus lower limit by two हो जाता है आपका इंटीग्रेशन की वैल्यू। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमसे पूछा गया है कि इसकी ऑर्डर और डिग्री क्या होगी, किसकी, इस कर्व की। तो चलिए बात करते हैं, इसको डिफरेंशिएशन किया, two y into d y by d x बराबर टू ए। हमें इसकी ऑर्डर और डिग्री चाहिए, तो देखिए एक ही इसमें वेरिएबल है तो ऑर्डर तो वन होगा, ठीक है, इसमें तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, ऑर्डर तो एक होगा, एक आर्बिट्री कांस्टेंट है। डिग्री के लिए हमें इसमें वापस पुट करना पड़ेगा, तो पुट करते हैं, देखिए वाई स्क्वायर बराबर आ जाएगा two time a, two a की वैल्यू वापस पुट कर दी पूरी as it is, two y into d y by d x और साथ में है एक्स, तो यहाँ आ जाएगा एक्स प्लस टू ए, ये टर्म तो रहेगी हमारे पास, two y into d y by d x और साथ में रूट ए और आ रहा है, so two y into d y by d x. तो देखिए बच्चों इसके अंदर power d y by d x की वन आ रही है, यहां पर आ रही है आपके पास में इसके अंदर one plus one by two that is three by two, तो इस थ्री बाई टू को हमें हटाना पड़ेगा, इसको इधर लाके स्क्वायरिंग करेंगे, स्क्वायरिंग करेंगे तो यहाँ पर d y by d x की पावर कितनी आ जाएगी बच्चों, तीन आ जाएगी। तो आपकी जो डिग्री होगी इसकी वो कितनी हो जाएगी, वो टू नहीं होगी, वो थ्री होगी। वैसे टू तो ऑप्शन में भी नहीं है और चार भी नहीं आएगी क्योंकि मैक्सिमम पावर आपकी तीन ही आएगी। आप इसका स्क्वायर करके देख सकते हो, इधर पावर टू आएगी और इधर पावर थ्री आएगी, लेकिन इस टर्म को इधर लाके स्क्वायरिंग करनी है आपको, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है ना, इस differential EQUATION को सॉल्व करना है। तो इसको देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, x d y minus y d x, y को इधर ले आओ, बराबर में कितना है x square minus two into d x. अब देखिए ऐसी टर्म है जिसका इंटीग्रेशन हमें पता है, इसको एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, इसको भी एक्स स्क्वायर से डिवाइड, तो ये तो बच्चों y बाई एक्स का क्या है डिफरेंशिएशन, तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा डिफरेंशिएशन प्लस इंटीग्रेशन, सीधा आ जाएगा y बाई एक्स। इसको इंटीग्रेट कर दिया, ये आ गया x minus two upon x square का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस दो प्लस एक माइनस एक, तो ये बन जाएगा बच्चों two by x plus c.
अब हमें एफ ऑफ वन की वैल्यू वन दे रखी है, इसमें वन पुट करने से वन आ रहा है, सो वन बराबर थ्री प्लस सी, तो यहाँ से सी की वैल्यू आ गई बच्चों माइनस टू। ये इसमें पुट कर दीजिए वापस, पुट करने से हमें मिलेगा देखिए y by x बराबर x से काट दीजिए, y बराबर x square plus two minus two x. तो ये हमारा क्या बन गया बच्चों, function x square minus two x plus दो। अब आप चेक कर लीजिए आपका option minima at x equal to one, बिल्कुल सही बात है, x इक्वल टू वन पे मिनिमा आएगा, अपवर्ड पैराबोला है, minus b by two a की वैल्यू वन आएगी, ये गलत हो जाएगा। एफ ऑफ तीन का वैल्यू पांच, देखो एफ ऑफ तीन आएगा नौ माइनस छः प्लस दो, eleven minus six that is five, ये बिल्कुल सही आंसर है। एफ ऑफ टू की वैल्यू थ्री, टू पुट करो, देखो चार माइनस चार प्लस दो, इसे कट जाएगा, दो आएगा बच्चों, तीन नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत। तो इस तरीके से आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते हो। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको चेक करना है क्या कि f of pi by six की वैल्यू कितनी होगी। तो f of pi by six देखिए कैसे निकालेंगे। सबसे पहले हमें अगेन इसको इंटीग्रेट करना है, तो एफ ऑफ एक्स का मतलब हुआ बच्चों y, sin two x का मतलब sine two x minus cos x plus one plus sine square x into f dash x का मतलब हो गया बच्चों d y by d x बराबर जीरो। इसको लिखा देखो स्टैंडर्ड फॉर्मेट में, d y by d x plus y का कोएफिशिएंट है sine two x divide by one plus sine square x. इसके अलावा उस साइड में आएगा आपके पास में, इसको उधर ले गए तो उधर ये हो जाएगा cos x divide by one plus sine square x. फिर से देखिए पीछे हमने देखा था ऐसा क्वेश्चन, इसको अगर मैं टी पुट करूंगा तो ऊपर वाला dt बन जाएगा, तो ये बनेगा अगेन लॉग टी, और लॉग टी का इंटीग्रेटिंग फैक्टर तो y इंटू लॉग टी, तो e की पावर लॉग टी, तो e log e cut जाएगा, टी बचेगा, और टी हमने किसको पुट किया, one plus sine square x को। इधर ये कट जाएगा और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा बच्चों sine x plus c. C निकालने के लिए आपको एफ ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो दी है, तो ये जीरो पुट करेंगे तो जीरो आएगा, तो सी की वैल्यू जीरो आ जाएगी और आपका फंक्शन आ जाएगा y बराबर sine x divide by one plus sine square x.
तो देखिए बच्चों कितना आएगा, इसमें आपको पाई पाई सिक्स पुट करना है, तो f of pi pi six, देखिए एक ऑप्शन तो ऊपर वाले में ऐसे ही रखना है, सिर्फ नीचे पुट करना है, तो वन बाई टू का whole square one by four plus one five by four, तो ये आएगा four by five into sine pi pi six. ऐसा कौन सा ऑप्शन है मेरा, फोर्थ ऑप्शन। दूसरा इसके अंदर आपको पाई पाई सिक्स की वैल्यू पुट करनी है, तो sine pi by six one by two होता है, तो उसको वन बाई टू से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, टू बाई फाइव। तो एक आपका पहला ऑप्शन सही होगा, दूसरा आपका फोर्थ ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चले आगे, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरा, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए कितना आ रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर। अगेन देखिए वैसी differential EQUATION है जैसी अभी हम लोगों ने देखी थी। इसको इंटीग्रेट करना है, इसको इधर लाते हैं, d y by d x minus three cot x into y बराबर साइन टू एक्स। देखिए इंटीग्रेटिंग फैक्टर आएगा minus three cot x, minus three cot x. Cot x का इंटीग्रेशन आप सबको पता होगा बच्चों क्या होता है, लॉग साइन एक्स, तो ये बनेगा e to the power l n sine x की power minus three, that is one upon sine cube x into ये इसका बेस भी ई है, तो ये कितना आएगा बच्चों, y upon sine cube x, और इधर आ जाएगा आपके पास में sine two x is two sine x cos x divide by sine cube x, और इसको क्या करना है हमें इंटीग्रेट। साइन एक्स से साइन एक्स कट जाएगा, साइन एक्स को टी पुट किया तो ऊपर क्या बच गया आपके पास में टू डी टी, और नीचे आ जाएगा बच्चों टी स्क्वायर। साइन एक्स को माना हमने, इसका इंटीग्रेशन होगा minus two by t, minus two upon t किसको माना था, साइन एक्स को, और साथ में आ जाएगा बच्चों प्लस सी। अब देखो आपको और क्या दिया है इसके अंदर, कोई value f of pi by two two है, पाई बाई टू पुट किया तो वन, वहां पर भी वन, तो वो टू आ जाएगा, तो वहां से सी की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, ये उधर जाकर के हो जाएगा आपके पास में फोर, तो यहां से y की वैल्यू आ गई बच्चों आपके पास में four into sine cube x minus two into sine square x, क्योंकि साइन क्यूब है वहां पर, यहाँ पर साइन एक्स है तो sine square x divide by divide by कुछ नहीं, साइन क्यूब एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आ जाएगा आपके पास में four sine cube x minus two sine square x. सबसे पहले तो इसमें पाई पाई सिक्स पुट करना है, तो पाई पाई सिक्स पर ये होगा वन बाई टू, यहाँ पर क्यूब है और यहाँ पर कितना है बच्चों स्क्वायर, ठीक है, तो यहाँ पर कितना आएगा one by four minus one by two, यहाँ पर प्लस वन बाई टू, तो ये जीरो आ रहा है, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है।
Dy by d x at pi by two, तो देखिए पाई बाई टू पर क्या करें हम, y की वैल्यू निकाल लें, फिर वहीं से dy by D x निकाल लेंगे। तो इसमें देखिए y की वैल्यू कितनी है पाई बाई टू पर, चार माइनस दो, y की वैल्यू आ गई टू, और इसमें पुट कर दो, देखो कितना आ रहा है, देखिए साइन पाई ये जीरो हो जाएगा, plus six into cos pi by two ये भी कितना हो गया zero, cos pi by two zero होता है, तो ये ऑप्शन भी आपका सही हो गया। Y dash of pi by three, pi by three पर इसकी वैल्यू कितनी है बच्चों, तो इसको जब आप चेक करोगे तो आपका ये वाला जो ऑप्शन है y dash of pi by three के अंदर nine minus two root three upon two आएगा, क्योंकि देखिए रूट थ्री दिखाई दे रहा है, तो क्योंकि सिक्सटी डिग्री पर रूट थ्री आता है, तो इसमें पुट करने से आपका चौथा ऑप्शन भी क्या आ जाएगा, सही आ जाएगा। तो ये हो गए आपके सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। चलिए आगे बात करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस के बारे में। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस। और इंटीजर टाइप क्वेश्चन के अंदर हमारा पहला क्वेश्चन है, देखो let area of the region bounded by the curve this and this, इन दोनों से बाउंडेड जो कर्व होगा आपका, ठीक है, उससे बाउंडेड एरिया फाइंड आउट करना है। अच्छा एरिया आपको दे रखा है कि ये होगा, तो इसमें के की वैल्यू आपको बतानी है। चलिए देखते हैं, ये आपके पास में क्या है, एक सेमी सर्कल की EQUATION है ऐसी, जो आपके पास में माइनस रूट फाइव से प्लस रूट फाइव के बीच में बनेगी, x square plus y square equal to five होगा। दूसरा है मॉड एक्स माइनस वन, तो इस ये एक लाइन आपके पास में इधर जाएगी, एक लाइन आपके पास में इधर जाएगी। Area of the region bounded by the curve this and this, ठीक है, तो इससे बाउंडेड एरिया कौन सा होगा बच्चों, ये। अब देखिए ये एरिया क्या होगा, and above the x axis, इनसे bounded and above the x axis means ये एरिया आपको फाइंड आउट करना है। चलिए बात करते हैं, सबसे पहले हमें ये इंटरसेक्शन पॉइंट्स चाहिए होंगे। तो देखिए y बराबर x माइनस वन जब इसमें देखेंगे, ठीक है, अच्छा वैसे देखिए ये पॉइंट वन है, तो एक बार चेक कर लें टू इसको सेटिस्फाई कर रहा है क्या, टू पर ये कितना आ रहा है वन, और टू पर ये भी वन आ रहा है, तो देखिए सीधा हमें पता चल गया कि ये पॉइंट टू होगा। ऐसे ही देखो माइनस वन पर ये टू आ रहा है, माइनस वन पर ये भी कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, तो ये पॉइंट माइनस वन होगा, क्योंकि लगभग देखिए चांसेज होते हैं कि ऐसे पॉइंट्स ही आते हैं, तो आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं माइनस वन से टू के अंदर। अब देखिए एक तो माइनस वन से टू में आप सर्कल को इंटीग्रेट कर दो, माइनस वन से लेके टू तक सर्कल का इंटीग्रेशन, सर्कल कितना देर का आपको five minus x square into d x. फिर माइनस वन से लेके वन तक आपको इस लाइन को इंटीग्रेट करना है, और ये लाइन क्या होगी बच्चों, माइनस एक्स माइनस वन, और फिर आपको वन से लेकर के टू तक इसको इंटीग्रेट करना है बच्चों, x minus one into d x, क्योंकि ये तो माइनस साइन के साथ खुलेगी और ये आपकी प्लस साइन के साथ खुलेगा, और दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, और इसके ऊपर आपका रूट भी लगा हुआ है।
इसको देखो जब बच्चों, जब आप इंटीग्रेट करके एकदम पूरा इंटीग्रेशन आप लोगों को करना है तो आपका आंसर बिल्कुल ऐसा आएगा, five pi divide by four minus one by two, एकदम एग्जैक्ट इसी टाइप का मिलेगा। और यहां से जब आप कंपेयर करेंगे तो k की वैल्यू आपको बच्चों कितनी दिखाई देगी, फाइव, जो कि आपका सही आंसर है। ठीक है, चलिए आगे बात चलते हैं question number two. Question number two क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपसे क्या पूछा गया है कि the differential equation of parabola with axis are parallel to y axis and length of latus rectum is four a is of the order. देखिए ऐसा पैराबोला जिसकी एक्सिस पैरेलल है वाई एक्सिस के, तो वाई एक्सिस के पैरेलल है तो कैसा होगा उसकी EQUATION, एक्सिस वाई एक्सिस के पैरेलल है, या तो ऐसा होगा या ऐसा होगा। तो इसकी EQUATION होती है हमारे पास में x माइनस एच का होल स्क्वायर बराबर लेंथ आपको दे रखी है four a into y minus k. तो देखिए इसमें आर्बिट्री कांस्टेंट सिर्फ दो है आपका, एक तो h और एक k। A आपका आर्बिट्री कांस्टेंट नहीं है क्योंकि a आपको क्वेश्चन में दिया गया है, तो यहां पर इसके अंदर दो आर्बिट्री कांस्टेंट है, तो इसका जो ऑर्डर होगा बच्चों आपका वो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, और टू आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा question number three. Question number three देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको बोला गया कि the order of the differential equation of all the curve, again order पूछा है आपसे, having normal of constant length. देखिए हमने नॉर्मल की लेंथ का फॉर्मूला पढ़ा था, कहां पढ़ा था याद कीजिए, कहां पढ़ा था, हमने पढ़ा था एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के अंदर। और क्या होता है आप सबको पता होगा, y into root over one plus d y by d x का होल स्क्वायर बराबर दे रखा है आपको कांस्टेंट। देखिए अगर ये कांस्टेंट है, ठीक है, और ये आपको दिया हुआ है कि that will be constant length c, arbitrary constant नहीं है, तो ये जो differential EQUATION है ये dy by D x की पावर एक के अंदर है और इसके अंदर कोई आपका आर्बिट्री कांस्टेंट नहीं है, तो इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा बच्चों, वन। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, अगेन आपको बस पता होना चाहिए कि नॉर्मल की लेंथ का फॉर्मूला क्या होता है। ठीक है, उसमें आपको टर्म दिखाई दे जाएगी dy by D x की और वहां से आपको आपका आंसर दिखाई दे जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर आपका डिग्री से रिलेटेड है, डिग्री निकालनी है इस EQUATION के अंदर। तो डिग्री निकालने के लिए क्या करते हैं बच्चों, डिग्री निकालने के लिए इसको उधर ले जाकर के स्क्वायरिंग करेंगे, one by two plus four का होल स्क्वायर। स्क्वायर क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इधर पावर कितनी है टू, तो ये पावर हट जाए, वाई टू का होल क्यूब बराबर y one plus four plus two root y one into four that is eight.
लेकिन बच्चों अभी हम इसकी डिग्री नहीं निकाल सकते क्योंकि अभी इस y1 के ऊपर पावर कितनी है, रूट के अंदर है वन बाई टू है। dy by D x से रिलेटेड जितनी भी टर्म्स होती है सबकी पावर क्या होनी चाहिए, होल नंबर होनी चाहिए। तो इसको इधर ला करके फिर एक बार हम इसका क्यूब करेंगे, minus y one minus four का होल क्यूब बराबर इस बार आ जाएगा एट का स्क्वायर इंटू वाई वन। अब देखिए सारी पावर आपकी हट जाएगी और वाई टू आपका हाईएस्ट differential कोफिशिएंट है, तो इसकी जो मैक्सिमम पावर आएगी जब क्यूब करोगे आप, ठीक है, क्यूब नहीं स्क्वायर करेंगे क्योंकि स्क्वायर करने से इधर से रूट हट जाएगा, उधर पावर थ्री और इधर स्क्वायर, तो मैक्सिमम पावर इसकी कितनी आएगी बच्चों सिक्स, और आपकी जो डिग्री हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी जीरो सिक्स। तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। चलें आगे, नेक्स्ट है देखिए हमारा question number five. Question number five क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको बोला गया है कि y बराबर ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो a इंटू बी का प्रोडक्ट क्या होगा। चलिए सेटिस्फाई करवाते हैं। Y ये है हमारा, तो y1 आएगा बच्चों फोर इंटू ई की power four x minus two into e की power minus x. Y two आएगा बच्चों हमारा सिक्सटीन इंटू ई की power four x minus minus plus two into e की पावर माइनस एक्स। और वाई थ्री आएगा बच्चों हमारा sixteen into four sixty four into e to the power four x minus two into e to the power minus x. Y one Y two Y three आ गए, ये इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं तो इसमें पुट कर दीजिए। देखिए इसमें पुट करेंगे वाई थ्री तो ये आएगा sixty four into e to the power four x minus two into e to the power minus x. A put करते हैं, a into Y one, Y one है कितना मेरा four into e to the power four x minus two into e to the power minus x. और b time y one, b time y कितना है ई की power four x plus two time e की पावर माइनस एक्स बराबर कितना देर का है जीरो। तो देखिए क्या आ रहा है, ई की पावर फोर एक्स का coefficient sixty four plus four a plus b और e की पावर माइनस एक्स का कोफिशिएंट कितना आ रहा है बच्चों minus two minus two a plus two b, और ये किसके बराबर दिया हुआ है जीरो के बराबर। तो देखिए बच्चों ये जीरो के बराबर तभी हो सकता है जब फोर ए प्लस बी कितना हो जाए आपका माइनस सिक्सटी फोर, और उधर से अगर उसको मैं टू से डिवाइड कर दूं क्योंकि सभी के अंदर टू आ रहा है, सभी में टू आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो टू से डिवाइड कर दूं तो वो बनेगा बच्चों ए माइनस का ए साथ में प्लस का बी, और ये उधर चला जाएगा तो आपके पास में कितना हो जाएगा बच्चों one, minus a plus b बराबर वन। इसमें को इस, इसको क्या कर दीजिए सब्ट्रैक्ट, तो ये प्लस ये माइनस ये माइनस, तो b cancel out, five a बराबर कितना आ गया बच्चों माइनस सिक्सटी फाइव, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों माइनस का थर्टीन।
ये क्या आ गया मेरा ए। मेरे से क्या पूछा है, then the tenth place of A into B, A और बी का टेंथ प्लेस पूछा है, तो बी निकालते हैं, देखिए कितना आएगा बच्चों, बी आएगा आपका one minus A, one plus A, B बराबर कितना आ गया वन प्लस ए, तो ए कितना है मेरे पास माइनस थर्टीन, तो बी कितना हो जाएगा बच्चों माइनस ट्वेल्व, तो ए इंटू बी आएगा मेरे पास thirteen into twelve that is twenty six, और thirteen plus two that is fifteen, so one fifty six, और इसका टेंथ प्लेस कितना होगा बच्चों that is five, जो आपसे पूछा गया है, तो इसका टेंथ प्लेस हो जाएगा जीरो फाइव। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपसे पूछा है कि इससे बाउंडेड एरिया क्या होगा। किससे बाउंडेड एरिया, एक तो है आपका जीरो से वन एक्स, जीरो से वन वाई, और दूसरा है ये सर्कल। देखिए ये तो है सर्कल आपका जीरो से फोर बाई थ्री, ये है आपका x बराबर वन तक और ये है y बराबर वन तक, तो इससे बनेगा आपके पास में ऐसा एक रेक्टेंगल। तो आपसे ये एरिया पूछा गया है, तो ये एरिया निकालने के लिए देखिए पहले तो अब इसको इससे डिवाइड कर दो, तो ये तो बन गया एक रेक्टेंगल, और इधर वाले को हमें सर्कल को इंटीग्रेट करके एरिया निकालना पड़ेगा क्योंकि हमें ऊपर वाला एरिया नहीं चाहिए। तो देखिए उसके लिए हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा, और सॉल्व करने के लिए सिंपल इसके अंदर क्या पुट कर दीजिए, x square plus y square equal to four by three और y बराबर वन को, तो ये आएगा आपका वन बाई रूट थ्री। तो देखिए one by root three into one rectangle का एरिया तो हो जाएगा one by root three plus आगे वाला एरिया मान लेते हैं ए है, तो ए की वैल्यू क्या आएगी देखिए बच्चों, ए बराबर आएगा वन बाई रूट थ्री से लेकर के इस पॉइंट वन तक इंटीग्रेट करना है किसको, सर्कल को, four by three minus x square का स्क्वायर रूट। हम सबको पता है कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, x by two into four by three minus x square, पहली term a square by two, four by three हो जाएगा बच्चों two by three into sine inverse x upon two root three, two नीचे और ऊपर आ जाएगा बच्चों रूट थ्री, और इसमें पुट करनी है हमें लिमिट कहां से कहां तक, lower limit one by root three और अपर लिमिट वन। देखिए बच्चों जब वन पुट करेंगे तो यहां पर कितना आ रहा है, यहां पर आएगा बच्चों वन बाई टू और वन पुट किया so four by three minus one that is one by root three, ठीक है ना, one by two plus root three. इसके अंदर one by root three put करेंगे तो वन बाई थ्री आएगा, ठीक है, वन पुट किया तो बाहर ये था, लेकिन इस बार बाहर आपके पास में वन बाई रूट थ्री बन जाएगा, एक टू पहले से प्रेजेंट, और वन बाई थ्री पुट करेंगे तो इस बार ये वन बन जाएगा मेरा। तो ये पहले वाला पार्ट तो कितना हो गया, जीरो आ गया।
ठीक है, इसके अंदर मैंने वन पुट किया तो वन बाई टू और four by three minus one that is one by three, so one by root three, so one by two root three. फिर इसमें पुट किया वन बाई रूट थ्री, तो ये बनेगा आपके पास में one upon two root three और वन बाई रूट थ्री बनेगा one by three, four by three minus one by three one, तो ये ये आ गया, तो ये तो कट गया। अब देखते हैं आगे वाला, आगे वाले के अंदर आ रहा है two by three into sine inverse this, तो देखिए टू बाई थ्री को तो बाहर रख लेते हैं, साइन इनवर्स के अंदर वन पुट करेंगे तो रूट थ्री बाई टू होता है sixty degree, pi pi three minus one by root three put करेंगे तो रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, one by two that is pi pi six. तो ये कितना आ रहा है बच्चों, ये आएगा आपका एलसीएम लेने के बाद में पाई अपॉन सिक्स ही आएगा, तो ये आ गया आपका टू पाई अपॉन थ्री बाहर था और इधर से एक सिक्स और आ जाएगा, टू से ये डिवाइड हो जाएगा थ्री टाइम, तो ये आ जाएगा पाई अपॉन नाइन आपका एरिया। और पहले कितना था a upon one plus root three, दोनों को एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम आएगा नाइन, ठीक है। और इधर पहले से आपके पास में रूट थ्री प्रेजेंट था तो इसको डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा थ्री रूट थ्री और साथ में आपके पास में ए कितना हो जाएगा पाई। आपको भी ऐसा ही दे रखा है एरिया, तो रूट थ्री का कोएफिशिएंट हो गया ए थ्री और बी की वैल्यू हो गई बच्चों वन, तो ए प्लस बी कितना आ जाएगा आपका जीरो फोर, जो कि आपका सही आंसर है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जो कि आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है पेपर का। देखते हैं क्या है इसके अंदर। आपसे टू कॉमा टू से पास करने वाला एक कर्व जिसकी slope of the tangent at any point to the curve is reciprocal to the ordinate, dy by d x क्या दे रखा है वन अपॉन वाई, सो क्या आ गया y square, y into d y is y square by two बराबर x plus c. Two comma two से पास कर रहा है, x को टू पुट किया, फोर बाई टू ये भी टू, तो c कितना आ गया बच्चों जीरो, तो y square बराबर कितना आ गया टू एक्स। अब क्या करना है, reciprocal to point, if the area of the bounded by the curve c and x बराबर two is expressed as the p by q। देखिए ये क्या है, ये एक पैराबोला है इस टाइप का, इसको आपको x बराबर दो तक इंटीग्रेट करना है, कहां से x बराबर दो और इसके बीच का बाउंडेड एरिया ये होगा, तो ये एरिया किसको, इसको क्या लिख सकते हैं हम, टू टाइम जीरो से लेकर के two into root two x, तो रूट टू को भी बाहर निकाल लीजिए, root x into d x, कितना आ गया बच्चों x to the power three by two, और इसमें लिमिट पुट कर दीजिए जीरो से रूट टू, और बाहर भी है मेरे पास में टू रूट टू, और साथ में आ जाएगा बच्चों नीचे थ्री अपॉन टू। कितना आ रहा है, टू इसमें पुट किया रूट टू, तो रूट टू की power three that is two root two, क्योंकि x की जगह पर क्या पुट करना है मेरे को, जीरो से टू पुट करना है, सॉरी रूट टू नहीं, जीरो से टू पुट करना है। तो टू पुट करूंगा तो एट, एट का पावर वन बाई टू होगा two root two into two root two eight, eight into two sixteen by three मेरा क्या आ गया एरिया। और ये p बाई क्यू के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया गया है और p बाई क्यू आपका रेशनल है और p और q आपके क्या है लोवेस्ट फॉर्म में है, तो यही लोवेस्ट फॉर्म है आपका। P की वैल्यू 16 और q की वैल्यू 3, सो 16 प्लस 3 19 बाई 19 ये कितना आ जाएगा हमारा 1। तो हमारा जो सही आंसर होगा इसका वो कितना हो जाएगा 0 1। ठीक है, तो ये था आज का आपका लास्ट क्वेश्चन। इसी के साथ आपका सॉल्यूशन कंप्लीट होता है। Okay, thank you very much.